नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो लेकर आए हैं वो वीडियो है डेली स्वैग का। उसका टाइटल है Pak actress crying for insult in foreign but Indians most respected. अच्छा, तो मुझे तो याद है वो क्या नाम था उनका, मायरा खान नहीं, आ, अरे वो इरफान खान वाली मूवी आई थी ना, कौन सी, हिंदी मीडियम, उसमें थी ना वो हीरोइन, वही वाली हीरोइन, नाम मुझे एग्जैक्ट याद नहीं आ रहा। तो उनकी एक क्लिप बड़ी वायरल हुई थी रोने वाली। चलिए पहले उसको सुना देता हूं मैं, फिर आपको वीडियो ज्यादा अच्छे तरीके से समझ में आएगी।
अक्सर ज़मीन जिसके हम नारे लगाते हैं, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान ये तो पाकिस्तान वो, जब हम बाहर जाते हैं जिस तरह हमारी चेकिंग होती है, I can't tell you, मुझे इतना अपना आप ह्यूमिलिएटेड लगता है कि जब ऐसे करके एक एक चीज़ आपके, जब मुझे याद है मैं अपनी शूटिंग के लिए तिबलिसी गई थी, तो मेरे साथ जो मेरा क्रू था इंडियन, सब निकल गया, मैं रुक गई। मेरा जो पासपोर्ट था उससे मुझे रोक लिया। मैं पाकिस्तान से, मेरा पूरी इन्वेस्टिगेशन हुई, मेरा इंटरव्यू हुआ, फिर मुझे जाने दिया।
तो ये वैसे बहुत पुरानी क्लिप है, आ, पता नहीं इस पर क्यों वीडियो बनाया गया, ये बहुत पुरानी बात है और मुझे लगता है कि उसके बाद तो पाकिस्तानी पासपोर्ट की इज्जत की धज्जियां और कुछ ज्यादा उड़ चुकी हैं। तो बहुत पुरानी क्लिप है। उस समय तो फिर भी पाकिस्तान की हालत थोड़ी ठीक थी, तब ये रो रही थी। अब तो पता नहीं पता नहीं अब क्या है, अब तो और हालत खराब है पाकिस्तानी पासपोर्ट की। चलो देखते हैं कि पाकिस्तान के लोग इस पर क्या कहते हैं।
बात करने का पर्पस है कि बाहर की कंट्रीज़ के अंदर, आउट ऑफ कंट्री अगर मैं बात करूं, कहीं किसी भी कंट्री ले लो, गल्फ ले लो, चाहे जो मर्जी ले लो, कौन सी कौम की ज़्यादा रिस्पेक्ट है, पाकिस्तानी की, इंडियंस की, बांग्लादेश की, अफगानिस की?
इंडियंस की।
इंडियंस की रिस्पेक्ट है। हम अभी रिसेंट
हर बंदा ही इंडियंस कह रहा है, कोई तो पाकिस्तान का नाम लो, वरना ये वीडियो देखने वाले मुझे लोग कहते हैं कि भाई ये इंडिया की तारीफें करवाता है।
भाई बात यह है, बात सुने, हम अभी रिसेंटली विज़िट करके आए हैं दुबई, तो उसमें हमने देखा है पाकिस्तानी की कोई इतनी ज़्यादा रिस्पेक्ट नहीं है।
अच्छा,
आप शुरू हो जाएं all the way from airport और जहाँ पे भी चले जाएंगे ना, आप लोगों को पता चल जाता है हमारी ड्रेसेस से, अगर शलवार कमीज़ पहनी हुई है तो वो यही है, वो पाकिस्तानी की उतनी रिस्पेक्ट नहीं है जितनी इंडियंस की है। इंडियन थोड़ा सा मेरा ख्याल है कि अपनी वो आ, आप समझ लें कंट्री की वजह से या अपने ओवरऑल कल्चर की वजह से या उनका जो एक पॉपुलेशन है उसकी वजह से सारी दुनिया उनकी रिस्पेक्ट करती है कि उनको वहाँ से ज़्यादा बिजनेस मिलता है। मे बी ये रीज़न हो।
पॉपुलेशन की वजह से रिस्पेक्ट नहीं मिलती है सर। रिस्पेक्ट मिलने की सिर्फ और सिर्फ एक वजह है, आपका बिहेवियर। आप कितने अमीर हैं, आप कितने गरीब हैं, आप किस देश से आते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। आपका बिहेवियर कैसा है वो बताता है कि आपको कितनी इज्जत मिलेगी। आप मेरी बात समझ रहे हैं? सिर्फ और सिर्फ आपका बिहेवियर ही जिम्मेदार है आपको इज्जत दिलाने के लिए, क्योंकि इज्जत कमाई जाती है, इज्जत खरीदी नहीं जाती। तो पैसे से खरीद नहीं सकते, आप ताकतवर हैं तो आप उससे इज्जत पा नहीं सकते, वो कमानी पड़ती।
जी जी बिल्कुल यही बात है। हम रिसेंटली आपको जैसे भाई ने बताया लास्ट मंथ हम गए हैं उधर दुबई में और हमने देखा है वहाँ पे और इंडियंस की बहुत रिस्पेक्ट मतलब हमसे कई गुना ज़्यादा रिस्पेक्ट देते हैं इंडियंस को लोग।
अच्छा, रिस्पेक्ट देकर क्या करते हैं? रिस्पेक्ट रोड पे चल के रिस्पेक्ट मिलती है या क्या रिस्पेक्ट किस अंदाज से आप बात कर रहे हैं? रिस्पेक्ट की क्या
नहीं, आप किसी भी आप किसी शॉपिंग मॉल में चले जाएं, आप किसी जगह पे कोई सैर करने के लिए चले जाएं, वहाँ पे हमने देखा है पा, पाकिस्तानियों को उतनी रिस्पेक्ट नहीं दी जा रही जितनी इंडियंस को दी जा रही है। हालात रिस्पेक्ट इन सेंस,
रिस्पेक्ट किस एंगल से बात कर रहे हैं आप? जॉब देने के हवाले से, बात करने के हवाले से या फर्स्ट पे रखने के हवाले से?
हाँ हाँ ऐसे ही आप समझ लें कि जो लीस्ट प्रायोरिटी है वो पाकिस्तानियों को दी जाती है, इसी तरह से ही है।
कितने बड़ी दुख की बात है। अब ये सच्चाई बता रहे हैं। अब यहाँ पर ये वीडियो में देखने वाले लोग पता नहीं इसको समझते हैं कि हम लोग पता नहीं लोगों को खुद बुलवा रहे हैं, क्या कर रहे हैं। अब ये विजिट करके आए हैं।
नहीं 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 अभी रिसेंटली जैसे भाई ने बताया लास्ट मंथ हम वहाँ पे थे, तो जिस जगह पे भी हम गए, ये नहीं कि वो हमें रिस्पेक्ट नहीं दी गई, हमें भी दी गई है, लेकिन जितनी दूसरे मतलब आप समझ लें कि हम वहाँ से निकल के सऊदीया गए हैं, उमरा के लिए गए अल्हम्दुलिल्लाह, तो वहाँ पे हमने देखा कि दूसरी कंट्रीज़ के जितने भी लोग, इवन बांग्लादेश के लोग जो वहाँ पे आ रहे हैं, उनको वहाँ पे होटल के मैनेजर्स गेट पे रिसीव करने के लिए आते हैं और पाकिस्तानी जो है वो रिसेप्शन पे आठ आठ घंटे इंतज़ार कर रहे हैं कि कमरे खाली होंगे तो हम कमरों में जाएंगे। ये सिचुएशन है, ये सऊदीया में, मुस्लिम कंट्री में मुसलमानों के साथ।
अच्छा, एक छोटी सी आपको वीडियो दिखाना चाहूँगा। सबा कमर को जानते हैं आप?
ये पाक सरज़मीन जिसके हम नारे लगाते हैं, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान ये तो पाकिस्तान, बाहर जाते हैं जिस तरह हमारी चेकिंग होती है, मुझे इतना अपना आप ह्यूमिलिएटेड लगता है कि जब ऐसे करके एक एक चीज आपके जब।
रो रही हैं देखे बताते हुए।
रुको जरा, सबर करो।
दूसरी तरफ ये इंडियन है, देखे ईरान में जा रहे हैं, टोल पर पैसे नहीं लेंगे।
India. India. Yes. Toll no. Okay. India का नाम ले लो, टोल माफ हो जाओ।
ये हो रहा है ना, ये हो रहा है
ऐसे ही है।
बिल्कुल ऐसे ही, हंड्रेड परसेंट ऐसे।
एग्जैक्टली ऐसे ही हो रहा है, बिल्कुल ऐसे ही हो रहा है। ये हम आपको बता रहे हैं ना, हमें तो ये भी रिसेंट आप समझ लें चंद दिन हुए हम वापस आए हैं, तो ये सिचुएशन हमने खुद फेस की है।
क्या दुख होता है ऐसा पाकिस्तानी के यार हमारी मुल्क की एक टाइम पे वैल्यू होती थी, सऊदीया दुबई जैसे कंट्रीज हमें फर्स्ट प्रायोरिटी पे हमें रखती थी, आज हमें पूछते ही नहीं है। क्या वजूहात है,
बिल्कुल ऐसे ही है, यही वजह है ना जो ओवरऑल हमारी कंट्री के हालात हो गए हैं, जो इकोनॉमिक पोजीशन चल रही है, जो ओवरऑल यहाँ पे जो करप्शन के मामलात हैं, उस सबको देखते हैं मैं भी इस वजह से ही कुछ जो खान साहब ने इतना ज़्यादा एक्सपोज कर दिया है सब लोगों को, तो मैं भी शायद ये रीज़न हो।
क्या कहेंगे आप?
जी जी बिल्कुल ऐसे ही है। जैसे भाई ने बताया है कि हमारी जो मतलब हमारे करप्शन करप्शन में हम नंबर वन है। मतलब जो हमारे मुल्क के हालात हैं उनको देखते हुए हम दिन ब दिन नीचे ही हमारी ग्रोथ जा रही है, हम ऊपर नहीं जा रहे, हमारा ग्राफ ऊपर नहीं जा रहा। तो इस वजह से ओवरऑल हमारे मुल्क में तो जो हमें नुकसान हुआ है, अदर कंट्रीज में भी हुआ है हमें नुकसान।
कैसे देखते हैं आप कि क्या वैल्यू बढ़ाने के लिए मुल्क के तरक्की करना ज़रूरी होता है? क्या हमारी रिस्पेक्ट वजह कौन सी बड़ी वजह है कि जिसकी वजह रिस्पेक्ट नहीं? क्या हमारी इकोनॉमी डाउनफॉल पर जा रही है इस वजह से? क्या हमारे पॉलिटिशियन लॉयल नहीं है इस वजह से? क्या वजूहात हैं कि आज देखेंगे इंडिया की इकोनॉमी दुनिया की पांचवी बड़ी इकोनॉमी है, उनके पास फाइव ट्रिलियन डॉलर्स की इकोनॉमी है, उनके रिजर्व भी 600 बिलियन डॉलर्स हैं, हमारे पास 600 बिलियन भी नहीं है।
जी जी बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल बिल्कुल आप ऐसे ही कह रहे हैं।
क्या इस वजह से रिस्पेक्ट नहीं है हमारी?
जी जी बिल्कुल ऐसे ही है, इसी वजह से रिस्पेक्ट नहीं है हमारी।
देखें ये वजह भी है। दूसरी बात यह है कि हम इंडिविजुअली भी जो है ना ठीक नहीं है, हम खुद भी ठीक नहीं है, हम छोटी छोटी चीज़ों पे झूठ बोलते हैं, गलत बयानी करते हैं, ये चीज़ें भी तो है ना। ये शायद मैं भी, आप में भी हूँ, हम में भी हों, तो जब तक हम खुद को ठीक नहीं करेंगे बाकी चीज़ें कैसे ठीक होंगी ना। हर आदमी खुद को ठीक करना शुरू कर दे तो इंशाल्लाह सब कुछ ठीक हो जाएगा।
ये हालात बेहतर कर, अपना हमने बिगाड़ की तो बात ही कर ली कि कैसे हालात ख़राब हुए हैं, क्यों नहीं रिस्पेक्ट है। अब हम बात करते हैं कि इसको ठीक कैसे किया जा सकता है, आज से ही इस कौम की इज्जत कैसे बढ़ेगी, इसके लिए काम कौन करेगा? करेगा
सर देखें, ठीक जैसे मैं आपको बताया ना इंडिविजुअली, अब हमने अभी गाड़ी पार्क की है यहाँ पे, अभी जो पार्किंग वाला है ना वो हमसे ये कह रहा है कि भाई गाड़ी बिल्कुल हमारी साफ़ है, क्लीन है, वो कह रहा है भाईजान मैं इसको साफ़ कर दूँ। एक दफ़ा उसे बोल दिया कि यार आप ना करें, लेकिन वो पीछे पड़ गया, नहीं नहीं मैं कर देता हूँ, मुझे चार सौ दे दें, तीन सौ दे दें। वो मतलब उसका ये है कि मैं कुछ ना कुछ इनसे, जो मैंने ये इन्होंने पार्किंग के पैसे देने हैं उसके अलावा भी कुछ इनसे ले लूँ। ठीक है, उसका रोज़गार है, उसका एक मार्केटिंग का स्टाइल है, लेकिन मैं समझता हूँ कि अगर एक दफ़ा किसी ने ना कर दिया तो फिर उसको समझ आना चाहिए। तो ये मैं वो कह रहा हूँ ना, ये इंडिविजुअल लेवल पे जो है ना हर बंदे को ख़ुद को ठीक करना पड़ेगा, और वो तभी ठीक होगा जब ऊपर कोई बंदा आके लोगों को गाइड करेगा कि यार नहीं आप खुद को ठीक, कोई कोई पॉलिटिशियन हो सकता है, कोई इस्लामी स्कॉलर हो सकता है, कोई भी हो सकता है जो आपको ये इस तरह से ठीक करे।
कौन वो बंदा कौन होगा? सामने कैमरे की तरफ देखें।
और ये मैं समझता हूँ कि हमें इस डायरेक्शन में जो है ना ख़ुद को ठीक करने की ज़रूरत है।
दुबई तरक्की कर गया आज, दुबई की आप आप देखेंगे वहाँ पर तो।
इस्लामिक स्कॉलर्स के बारे में तो जो मौलवी मौलवी मौलाना होते हैं उनके बारे में अभी एक वीडियो मैंने किया, तो उसमें साजिद तारड़ साहब क्या कह रहे हैं इनके बारे में <laughs> जरा वो सुन लीजिए।
आप एक ऐसा मजहब है, दुख के साथ ये कहता हूं, जिसका पहला लफ्ज इकरा है और सबसे ज्यादा अनपढ़ आप हैं, सबसे ज्यादा जाहिल आप हैं। आपका हर मौलवी जाहिल है जो आपको सब रोजाना जुमे के खुतबे लीड करता है, आपकी मस्जिदों में सारा दिन सियासी तकरीरें करता है। पूछा जाए तो वो दो लफ्ज ना उर्दू के जानता है ना इंग्लिश के जानता है। ਅਰਬੀ ਮੁਨਸ਼ੀ ਫਾਜ਼ਲ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਆਲਮ ਸਾਰੇ। ਅਰਬੀ ਕਹੀ ਹੈ ਜੀ ਪੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਪੀਐਚਡੀ ਅਰਬੀ ਚ ਕੀਤੀ। ਉਹ ਯਾਰ ਕੋਈ ਖੁਦਾ ਦਾ ਖੌਫ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ, ਕੋਈ ਬਚੋ, ਕੋਈ ਤਰੱਕੀ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਜਾਓ।
तो समझ रहे हैं आप, तारड़ साहब ये कह रहे हैं कि मौलवी मौलानाओं को कुछ पता होता है नहीं, उन्हें कुछ नहीं पता, लेकिन बनते हैं बड़े फन्ने खां। दिक्कत ये है, छिहत्तर साल में एक भी मौलवी मौलाना ऐसा नहीं आया जो देश की हालत सुधार दे। छिहत्तर साल में एक भी नेता ऐसा नहीं आया जो देश की हालत सुधार दे। 76 इयर्स यार, कम ऑन, बहुत बड़ा वक्त है ये, बहुत बड़ा, छोटा मोटा वक्त नहीं है। हम तो 33 साल में देखो, हम टॉप 10 में भी नहीं थे नाइंटीज में इकोनॉमी में, 33 इयर्स में हम टॉप 5 में पहुंच गए हैं, और 75 इयर्स में तो शायद हम नंबर 1 नंबर 2 पे पहुंच जाएंगे, नंबर 1 पे। आप समझो इस बात को,
तो ऐसा लगता है कि भाई कोई आप पता नहीं किधर आ गए हैं।
बिल्कुल ऐसे ही।
एक उसकी तरक्की करने के पीछे क्या राज हो सकती है? वो भी तो एक मुसलमान मुल्क है, वहाँ पर भी तो मुसलमान है। हम देखें तो इबरत का निशान बन रहे हैं, दुबई देखें तो तरक्की कर रहा है।
दुबई तो मैं कहता हूँ जी आप वाकई वो आपकी बात है, वो हम अभी डिस्कस कर रहे थे थोड़ी देर पहले भी भाई कि वहाँ पे गोरे ऐसे घूम रहे होते हैं जैसे हम यहाँ पे कहते हैं ना कि यार वो कोई गांव से आ गए हैं, गांव से आ गए हैं लाइटें देखने के लिए, तो वो यहाँ पे गोरों की पोजीशन होती है। तो फिर हम जब गए होते हैं वहाँ पे तो क्या पोजीशन होगी उनकी। तरक्की का तो यही बेसिकली राज है ना कि वो अपने एक टारगेट बना के उस पर चलते रहते हैं। यहाँ पे मिसाल के तौर पे कोई एक गवर्नमेंट आई है, उसकी जो पॉलिसीज़ हैं अगली आएगी उसको ख़त्म करेगी, अपनी शुरू कर देंगी। जब तक पॉलिसीज़ का तसलसल नहीं होगा चीज़ें राइट डायरेक्शन में नहीं जाएंगी।
अच्छा, मतलब पॉलिसीज को सेट करना ज़रूरी है।
बस
फॉरेन पॉलिसी किसी भी मुल्क की तरक्की के लिए कितना अहम किरदार अदा करती है? क्या हमारी फॉरेन पॉलिसी बहुत बेहतर है या फिर इंडिया की फॉरेन पॉलिसी बेहतर है?
नहीं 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 नहीं, हमारी तो इसलिए बेहतर नहीं है। देखें मेरा ख्याल है ठीक है इंडिया बड़ी कंट्री है, वो भी एशिया में है, वहाँ पे भी हिस्टोरिकल पॉइंट्स काफ़ी ज़्यादा हैं, लेकिन मैं समझता हूँ पाकिस्तान में काफ़ी ज़्यादा हैं।
बहुत ज़्यादा है,
पाकिस्तान में आप देखें हमारे नॉर्दर्न एरियाज़ इतने खूबसूरत हैं कि वहाँ पे अगर इसको थोड़ा सा देखें, आपकी फ़ॉरेन पॉलिसी ठीक हो, लोग आप पे ट्रस्ट करते हो, आपके यहाँ पे वो दहशतगर्दी ना हो, तो बहुत ज़्यादा आप अब दुबई क्या कर रहा है, दुबई में कौन सी इंडस्ट्रीज़ लगी हुई हैं या कौन सा वो सारा जो है वो फॉरेन फॉरेनर्स को ला के ही पैसा कमा रहे हैं।
बहुत खूबसूरत है, सही बात, सही बात।
तो हम भी ये कर सकते हैं, हमारे पास हिस्टोरिकल प्लेसेस ऐसी हैं। मुझे याद है हम जब छोटे थे तो हमारे मतलब हमारी रिहाइश शालीमार गार्डन के पास है, शालीमार गार्डन के पास है, तो वहाँ पे हम देखते थे कि गोरे वहाँ पे आते थे।
जी जी, हाँ जी, नहीं गोरे को देखा ही नहीं है,
अब अरसा हो गया यहाँ पे आप किसी भी जगह पे देखेंगे आते ही नहीं है। और वहाँ पे आप चले जाएँ मतलब राइट फ्रॉम द एयरपोर्ट, आप जिस जगह पे भी चले गए आपको अरबी कम नज़र आते हैं, दूसरी कंट्रीज़ के लोग ज़्यादा नज़र आते हैं।
बिल्कुल सही बात।
तो ये चीज़ें मतलब देखें ना अब।
हम देखें कि कश्मीर के अंदर एक मंदिर था, पुराना मंदिर जिसे शारदा पीठ कहा जाता है, आई थिंक सो। हाँ शारदा ना, पता है आपको उस बारे में?
जी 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 देखा हुआ है, शारदा सुना हुआ है, बल्कि मैं उस पॉइंट पर तक पहुंचा नहीं हूँ, लेकिन उसकी थोड़ा सा पता है मुझे कि वहाँ पे एक यूनिवर्सिटी भी है, शारदा यूनिवर्सिटी भी है।
क्या पता उस बारे में? यूनिवर्सिटी कहा जाता था, पहले मंदिर था वहाँ पर, अब बाद में उसे यूनिवर्सिटी बना लिया गया।
हाँ जी हाँ जी, वही वही।
तो वहाँ पर हिंदुओं ने, इंडिया ने रिक्वेस्ट की थी कि भाई जिस तरह से आपने करतारपुर कॉरिडोर खोला है, इस तरह कश्मीर के अंदर हमारे लिए भी हमारे लोगों के बारे में जिनके लिए वो इंपॉर्टेंट जगह है, उस मंदिर को दोबारा रेनोवेट करें। लेकिन अभी हमारी गवर्नमेंट ने फैसला किया है कि उसको मंदिर को गिराकर वहाँ पर कॉफ़ी शॉप बनाई जाए। आप बताएं कि हिस्टोरिकल प्लेसेस को ख़त्म करके हम अपने मुल्क की कौम के असासास को तबाह कर रहे हैं।
नहीं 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 वो नहीं करना चाहिए। देखें ये तो जब ये मुल्क आज़ाद हुआ था उस वक़्त भी ये था कि यहाँ पे तमाम जितने भी आ, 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 जितने भी रिलीजन के लोग हैं वो अपनी अपनी जो इबादत गाहें हैं उन पे जाके इबादत कर सकते हैं और वो कोई उसको कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है।
कर सकते हैं, कोई रोक टोक नहीं होगी।
तो मैं समझता हूँ कि हमें उस विजन को ही देखना चाहिए जो कायदे आज़म का था कि हमें वो मंदिर को नहीं गिराना चाहिए, कोई मसला नहीं है, हम उसको उनको इजाज़त दें। लेकिन ये हमारे हमारे यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि अगर फ़र्ज़ करें वहाँ पे बाबरी मस्जिद को शहीद कर दिया गया तो यहाँ पे सारे मंदिर ख़त्म कर दो, ये वो।
उनमें और हमें फ़र्क क्या रह जाए?
हाँ, ज़ाहिर है अगर वो ख़त्म कर रहे हैं तो हम भी करेंगे तो ज़ाहिर है फ़र्क तो नहीं रहेगा।
बिल्कुल सही बात है। हमने बताना कि भाई हम बड़े अच्छे लोग हैं, हम बहुत अच्छा काम कर सकते हैं आपके लिए, आपके मंदिरों
बस मुझे एक बात का जवाब दे दीजिए कि 1947 में भारत में कितने मस्जिद थे और पाकिस्तान में कितने मंदिर थे? आज 2024 में भारत में कितने मस्जिद हैं और पाकिस्तान में कितने मंदिर हैं? 2000 से मंदिरों की संख्या 20 पड़ गई है और सबसे ज्यादा दुख वाली बात यह है कि उन सब पर मुसलमानों का कब्जा है, हिंदू मंदिरों पर। आप जाकर चेक करें, 1947 में जिससे जितनी मस्जिदें थीं उससे चार गुनी ज्यादा मस्जिदें इस समय 2024 में भारत में हैं। और अब बात करते हैं बाबरी मस्जिद की। बाबरी मस्जिद के बारे में आप लोगों को पता क्या है? जाकर पढ़िए, जाकर रिसर्च करिए। बाबरी मस्जिद को बाबर ने तोड़ा, हमारे मंदिर को। वहां मंदिर था, उस मंदिर को तोड़ा, वहां पर बाबरी मस्जिद बनवाई। क्या मुझे कोई एक मुसलमान बता सकता है कि क्या आपका इस्लाम ये कहता है कि दूसरे के मजहब के मंदिरों को तोड़कर वहां अपनी मस्जिद बनाओ? अगर कहता है, अगर कहता है हां, तो जी वो जमीन हमारी थी इसलिए बाबरी मस्जिद तोड़ी गई, क्योंकि वो हमारी थी, हमारा हक था। और अगर आप कहते हैं कि ना, तो फिर बाबरी मस्जिद अवैध होती है, तो आपका उस पर कोई हक नहीं। और इसके तो प्रमाण मिले हैं, इसके प्रूफ्स मिले हैं, और प्रूफ ढूंढने वाला भी एक मुसलमान था, डॉक्टर के के मोहम्मद। उन्होंने ढूंढा है। जब उस पूरे जगह की खुदाई की गई, नीचे मंदिर मिला है, वहां पर मंदिर के पिलर्स पर वो मस्जिद खड़ी थी बाबरी। क्या बात करते हैं आप?
तो हम अंदर जाके देखा तो ये मस्जिद का जो पिलर्स जितने भी थे, जिसके ऊपर ये एक मस्जिद खड़ा था, वो सब जो ना मंदिर के पिलर्स थे। फिर वहाँ से बहुत सारे जो ना जो मूर्तियाँ मिलना शुरू हुए, टेराकोटा का मूर्तियाँ मिल गया। तो अगर वो नीचे से, मस्जिद के नीचे के एरिया से, तो हम लोग इस नतीजे पे पहुँचे, यहाँ इसके पहले एक मंदिर था और उसको जो है ना तोड़ के या टूटा हुआ होगा तो उसको रीयूज करके ये मस्जिद बनाया। उसमें मैंने एक चीज़ और जोड़ा है, मैंने कहा this is as important for Hindus as Makkah and Medina are for Muslims. Hence Muslim should have willingly handed it over for Hindu community to construct a huge Rama temple. That was also my statement.
इतिहास पता नहीं है, हा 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 करना शुरू हो गए, हाय बाबरी, हाय बाबरी, हाय बाबरी।
के हम इजाज़त देते हैं, भाई आओ। आप जिस तरह से करतारपुर कॉरिडोर पूरी दुनिया के लिए मिसाल है कि भाई आज से पहले किसी कंट्री ने भी, स्पेशली इंडिया ने भी इस तरह का कोई बड़ा इनिशिएटिव नहीं लिया जितना हमने लिया, तो मिसाल तो कायम करनी चाहिए ना दुनिया।
आप ये भी देखें ना कि करतारपुर उसको ओपन करने के ऊपर जो सिख बरादरी है उसका कितना अच्छा रिएक्शन आया, और वो ऑलरेडी वो ननकाना साहब में इधर उधर बहुत ज़्यादा जब आते हैं तो पैसा भी इन्वेस्ट करते हैं और यहाँ पे खर्च भी करते हैं। इसी तरह से करतारपुर से ना सिर्फ आ, ये एक मैसेज मिला कि हम यार किसी को रोक टोक नहीं करते हैं, हमें पैसा भी आ रहा है उधर से, लोग आते हैं वहाँ पे ख़र्च करते हैं। तो ये चीज़ें होनी चाहिए इस तरह की। जैसे पहले भी हमने कहा कि यहाँ पे आ, आ, हमें इसको बनाना चाहिए कि जो फॉरेनर्स के लिए बड़ी ईजी गो प्लेस हो।
बिल्कुल सही हो गया।
हाँ।
बड़ा ही अच्छा लगा यार आप लोगों से बात करके। Thank you so much and very nice to talk with you. Thank.
सलाम।
कैसे हैं आप?
अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक।
नाम आपका?
मेरा नाम अरसलान है।
क्या करते हैं?
मैं मेरी शॉप है, दुकान है।
अच्छा, आप क्या करते हैं?
स्टडी करता हूँ।
ज़बरदस्त हो गया। बात करने का पर्पस है कि अदर कंट्रीज़ में, बाहर के मुल्कों में कौन से नेशन की, कौन से कौम के लोगों की ज़्यादा रिस्पेक्ट है और मौजूदा टाइम के ऊपर देखते हुए क्या लगता है आपको, पाकिस्तानी, अफगानी, बांग्लादेशी या फिर इंडियंस?
इंडियंस की ज़्यादा है।
इंडियंस की ज़्यादा? इंडियंस की क्यों ज़्यादा?
देखे, पाकिस्तान जो पाकिस्तानी जो होते हैं, जिस मुल्क में भी जाते हैं ज़्यादा इलीगल रहने की कोशिश करते हैं। इंडियंस को वीज़ा वगैरह ज़्यादा मिल जाता है, तो जो इलीगल रहता है उनकी इज्जत तो नहीं ना होती। हम पाकिस्तानी हैं, लेकिन अगर सच्चा जवाब दो तो इंडियंस की फ़िलहाल ज़्यादा इज्जत है।
अच्छा, जो इंडियंस की यहाँ पर बात करता है, जो सच्ची बात करता है उसको तो एजेंट कहते हैं, आपको भी एजेंट ना कह दें कहीं कोई मीडिया वाला।
और यार मीडिया वालों ने ठेका थोड़ा लिया हुआ है किसी को एजेंट कहने का, जो सच है वो सच है।
अच्छा, एक वीडियो है, सबा कमर को जानते हो?
बचपन का क्रश है, तुसी कह रहे हो।
बचपन का क्रश है, जबरदस्त। ये चेक करो क्या कह रही है।
ज़मीन जिसके हम ये पाक ज़मीन जिसके हम नारे लगाते हैं,
नेपाल।
ये देखो रो भी रही है।
जिंदाबाद पाकिस्तान, ये तो पाकिस्तान वो। जब हम बाहर जाते हैं जिस तरह हमारी चेकिंग होती है, मुझे इतना अपना आप ह्यूमिलिएटेड लगता है कि जब ऐसे करके एक एक चीज आपके जब
चेक किया जाता है। अब देखो दूसरी तरफ इंडियंस है,
रुको, सबर करो।
ये टोल लेता है और कहता है इंडियन फॉर फ्री।
क्या?
ईरान में, ये ईरान में
India. Yes. Toll no.
No toll for Indian.
India का नाम ले लो, टोल माफ हो जाता है।
बस ये हमारे अपने खुद के कारनामे हैं ना, हम जो बाहर जाके हरकतें करते हैं उसी वजह से हैं।
तो अभी आपने पहले जो हमारे से पहले एक गोरा बंदा था उसकी उसका बातें आपने सुनी, क्या उससे एग्री करते हैं? वो कहता है कि भाई हमारी तो इंडिया से भी ज़्यादा रिस्पेक्ट है बाहर के मुल्कों में।
उसकी होगी।
उसकी होगी।
हाँ।
क्यों?
यार इंसान की अपनी रिस्पेक्ट होती है, अब न, कोई ना माने या कोई मान ले, इससे कुछ नहीं, लेकिन पाकिस्तानियों की फ़िलहाल कोई रिस्पेक्ट नहीं करता, सच तो यही है।
यार आ, क्या वजूहात हैं, वही तो मैं आपसे पूछने की कोशिश कर रहा हूँ। हम रूट्स में पहुँचे कि हम उसको ठीक करें। जो जो ये वीडियो देखेगा कि हमारी रिस्पेक्ट क्यों नहीं है, एक एक बंदे को ये वीडियो दिखानी चाहिए कि भाई इस वजह से हमारी रिस्पेक्ट नहीं हो रही। क्या करते हैं हम, वादा खिलाफी करते हैं या धोखा देते हैं?
हमारे ना हमारे गांव है, हम हम बेसिकली गांव से बिलोंग करते हैं, ये शेखपुरा अपना काला शकाकू से।
कौन से गांव से? अच्छा
उधर से हमारे गांव से तकरीबन बीस लड़के गए हुए हैं इटली और यूनान, सॉरी यूनान, डैंकी लगा डैंकी लगा के।
अच्छा, कैसे? डंकी मार के?
वो सुबह उठते हैं, पार्कों में जाते हैं, पार्क्स में जाके उनका काम है सारी दिहाड़ी लोगों से पर्स छीन के भागना।
अच्छा, इटली के अंदर, अच्छा,
यूनान के अंदर, ठीक है। आप किसी भी मुल्क में इलीगल रहते हैं तो वो बेसिकली एक जुर्म है ना, तो जुर्म करेंगे, जो जुर्म करेगा उसकी इज्जत तो नहीं है ना।
आपके गांव के बीस लड़के गए हैं,
बीस से भी ज़्यादा है, कई भी को बीस से भी कुछ ज़्यादा होंगे कई।
टंकी लगाकर ये यूनान में कश्ती भी डूबी थी।
सर उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अभी फिर गए हुए हैं।
आपको पता दुबई ने भी हमारे बीसों सिटीज़ बैन किया हुआ है, बहुत सारे सिटीज़ से आप नहीं जा सकते दुबई,
दुबई दुबई हमारे तकरीबन आधे से ज़्यादा पंजाब के ऐसे शहर हैं जिन पे उन्होंने पाबंदी लगाई है।
पाबंदी लगाई हुई है।
तो उधर मेरे दुबई में बहुत सारे दोस्त हैं, अभी आज फिर वापस आ रहे हैं, अभी मैं एयरपोर्ट जा रहा हूँ लेने उनको। वो बताते हैं कि दुबई में अगर किसी को पता लग जाए ना ये पाकिस्तानी है, मतलब शुरते को, तो वो उसे देखता ही ऐसे है जिस तरह इधर किसी नौकर को देखा जाता है।
अरे भाई तो ये तो होना ही है। अब दुबई में आप लोग क्या करते हैं ये मैं आपको दिखाता हूं, गंद फैलाते हैं। देखिए,
ये देखिए, मैं हूँ दुबई में और यहाँ के लेबर के वीज़े बंद हो चुके हैं। किस वजह से बंद हुए हैं उसकी बड़ी वजह आपको दिखाते हैं। ये देखें जी, यहाँ पे पाकिस्तानियों ने आ, वो क्या कहते हैं, कच्ची गिरी बेचना शुरू कर दी है। हर सिग्नल पे खड़े हुए हैं। ये देखें, वो सिग्नल पे खड़ा है जनाब। ये देखें इनके हालात, यही हरकतें हैं इनकी जिस वजह से दुबई की गवर्नमेंट ने लेबर के सारे वीज़े ही बंद कर दिए हैं। यहाँ पे लेडीज़ आके वीज़ों पे और आगे ये मांगने वाली बन के बैठी हुई हैं जी, ये मांग रही हैं लोगों से पैसे, देख सकते हैं आप। तो ये हमारे पाकिस्तानियों के हालात हैं जिस वजह से आप कह सकते हैं कि वीज़े बंद हुए हैं। सबसे ज़्यादा बड़ी वजह यही है।
अब बताइए दुबई में जाकर आप ये पाकिस्तान की गलियों वाले काम करेंगे कि जी गरी बेचेंगे, नारियल बेचेंगे, भीख मांगेंगे वहां पर बैठ के, तो कोई आपकी इज्जत क्यों करेगा?
ऐसे होना नहीं चाहिए यार, हम, हम खुद पाकिस्तानी हैं, इज़्ज़त इंसान को अपनी खुद बनानी चाहिए। हमें चाहिए कि हम ऐसा काम करें कि हमारी वजह से पाकिस्तान का नाम हो। इसमें कोई खुशी की बात नहीं है कि पाकिस्तान की इज़्ज़त नहीं है, ये बड़े अफसोस की बात है।
बहुत अफसोस की बात, बहुत अफसोस की बात है।
हाँ हाँ,
आपको नहीं लगता कि हम क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में पार्ट करें पार्ट लेंगे? सऊदी अरेबिया के अंदर भी हमारे बहुत सारे पाकिस्तानी जाते हैं, यहाँ से उमरे का वीज़ा लगवाकर वहाँ पर जाकर भीगते हैं।
मांगते हैं, भीख मांगते हैं, भीख मांगते हैं, तो इसी वजह से तो ये सब हो रहा है। ये ऐसा ठीक नहीं, मेरे ख्याल में पाकिस्तानी दुनिया की वाहिद कौम है जो ठीक नहीं हो सकती।
तो इन सारी चीज़ों को ठीक कैसे किया जा सकता है?
हम्म
अच्छा नहीं यार, एजुकेट करोगे तो ठीक तो हो जाएगी।
एजुकेट करना किसने है? एजुकेट होएंगे, करेंगे ही नहीं कोई, इसको करेगा ही नहीं।
अच्छा, जो सच बोलो गद्दार हो जाता है, क्या बात है?
और यार गद्दार एवं ही हो जाता है, गद्दार किसी के कहने से थोड़ी होता है। सच बोलना अपने ज़मीर के लिए बोलना ना, किसी के किसी से सर्टिफिकेट तो नहीं ना लेना गद्दारी का या मुहिब्बे।
बहुत बड़ी बात कही है भाई ने, थैंक यू ब्रदर, आपकी इस बेबाकी के लिए थैंक यू। पाकिस्तान में ऐसे बड़े कम लोग दिखते हैं मुझे जो इतनी बेबाकी से और निडरता से बेखौफ होकर सच बोलते हैं। बहुत अच्छा लगा आपकी बातों को सुनकर दोस्त।
बड़ा ही अच्छा लगा आपसे बात करके, thank you so much, very nice to talk with you, बहुत ज़बरदस्त, गुड मैन। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप?
वालेकुम अस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह।
नाम आपका?
राना इमरान।
आपका नाम? What's your name, man?
I didn't hear you. Oh, my name is Arham.
Man यार है ना, तुम चुप कर जाओ, इतनी अच्छा, where are you from man?
I'm from America.
Basically from America, New York.
Ah, New York.
So you can speak Urdu, English, Punjabi?
Yes.
Yes, uh, I I am better than uh, English. I'm I'm I can speak Urdu as well, man.
Uh, I can tell. I can tell.
Yeah, yeah, man.
Me too.
Yeah, man. Uh, I'm going to show you some video.
<laughs> Okay.
मैं आपको एक वीडियो दिखाने लगा हूँ। ये वीडियो देख के बताइएगा कि uh, क्या uh, ये जो कह रही हैं इसमें कितनी सच्चाई है कि कहती है कि मैं किसी भी एयरपोर्ट पर जाती हूँ तो हमारी चेकिंग होती है इस तरह की। ये देखें,
ये पाक सरज़मीन जिसके हम नारे लगाते हैं, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान ये तो पाकिस्तान वो, जब हम बाहर जाते हैं जिस तरह हमारी चेकिंग होती है, मुझे इतना अपना आप ह्यूमिलिएटेड लगता है कि करके एक एक चीज़ आपके जब।
ये देखिए वो रो रही हैं, ये हर चीज़ उतरवा के कहती है कि चेकिंग की जाती है। अब देखिए दूसरी तरफ ये इंडियन है, ये अपना बताता है कि मैं इंडियन हूँ, तो वो कहते हैं कि भाई you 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 go
Yes. Toll no okay.
no toll,
माफ हो जाता है।
कहता है इंडिया का नाम ले लो टोल माफ हो जाता है। Is it right?
No, of course not.
अच्छा, क्या सच्चाई है, क्या इसमें कोई सच्चाई नजर आ रही है आपको?
नहीं नहीं, हमारा पाकिस्तान बहुत अच्छा मुल्क है। हाँ जी।
अच्छा, तो क्या वाकई में ये जो उनसे सबा कमर बता रही थी कि बाहर के कंट्रीज में जब हम बताते हैं कि पाकिस्तानी हैं वो हमारे खोल खुला के चेकिंग करते हैं, तो क्या ये बात में सदाकत है?
नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। पाकिस्तान वालों से लोग बड़ा प्यार करते हैं।
अच्छा
अब ये भी माशाल्लाह अमेरिका से आए हैं, ये उधर के बॉर्न हैं, वो अपने सारों से प्यार कर रहे हैं और आपको इंटरव्यू भी दे रहे हैं।
अच्छा, सो टेल मी मैन कि वहाँ पर क्या कंडीशंस है मुसलमानों के, पाकिस्तानियों को कैसे ट्रीट किया जाता है?
Okay, well, I'll tell you this. Basically, in America, they're going to treat Indians and Pakistanis the same way because they don't really see the difference. They don't understand the cultural differences, so we're basically the same to them.
okay
So it doesn't even make sense to compare, you know what I mean?
Okay, तो वहाँ पर बड़ी बड़ी जो कंपनीज हैं, जिधर भी हम मल्टीनेशनल कंपनीज देखते हैं, गूगल, उसके बाद यूट्यूब, उसके बाद Twitter, जितने भी बड़े कंपनीज हम देखते हैं वहाँ पर सीईओ तो इंडियंस हैं। तो इस तरह तो इंडियंस ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं है पाकिस्तानियों से, या क्या सीन है?
No, it's just whoever is doing the better job. It doesn't matter which, whether you're Indian or Pakistani, as long as you're getting the job done, that's all they care about over there. It's not about the nationality, you know what I mean?
Okay, मतलब कि ये कह रहे हैं कि जहाँ पर जो ज़्यादा पढ़ा लिखा होता है उसकी ज़्यादा वैल्यू है। अच्छा, दूसरी तरफ हम देखते हैं कि हमारे लोग अब बहुत सारी कंट्रीज़ के अंदर बैन है। अभी दुबई ने भी हमारे वीज़े बैन किए हैं, अ, उसके बाद बहुत सारी कंट्रीज, हमारे वीज़ास क्यों बैन होते हैं? हमें वीज़ा जल्दी नहीं मिलता, हमें जल्दी मिलता है या फिर हमारे पड़ोसियों को जल्दी मिलता है?
What? I've, I've, <laughs>
क्या कहेंगे?
ये बात यह है कि हमारे हुकूमत हुकूमती लेवल के तौर पे ऐसे होता है, बकाया अवाम के तौर पे नहीं होता। जब भी हम कभी जाएं, मैं ख़ुद सऊदीया गया हूँ, वहाँ पे मेरे साथ इंडियन ने भी काम किया हुआ है, तो क्या नाम है, सारे बड़ा प्यार आपस में करते हैं। ये सिर्फ एक सोच थिंकिंग है, बकाया कोई मसला नहीं है। पाकिस्तान हमारा जिंदाबाद है।
पाकिस्तान जिंदाबाद है भाई, बिल्कुल है,
हाँ जी, तो बकाया ऐसी ऐसी कोई बात नहीं है, सब सब एक दूसरे के साथ प्यार करते हैं।
बिल्कुल सही हो गया। बड़ा ही अच्छा लगा आप लोगों से बात करके। Very nice to talk with you man, thank you so much.
uh, thank you, you too. Very good.
Okay, thank you.
ज़बरदस्त।
चलो दोस्तों, वीडियो खत्म हो गई और बड़ा जिंदाबाद जिंदाबाद कर रहे थे। जरा इनसे पूछते ना कि आपके पीएम तक के तो कपड़े उतरवाए जाते हैं, एयरपोर्ट पर नंगा कर दिया जाता है पीएम तक को, <laughs> और बाकी मिनिस्टर्स को और बाकी लोगों को तो छोड़िए, जब पीएम आपके देश को नंगा किया जाता है, वहां पर चेक किया जाता है, तो बाकी आप जैसे लोगों की क्या औकात होगी वो तो हम सबको पता है। एक बार ऐसा ही किया था हमारे डिफेंस मिनिस्टर से, जॉर्ज, क्या नाम था उनका, जॉर्ज फर्नांडिस। तो अमेरिकी एयरपोर्ट पर ना ऐसा ही किया गया था उनके साथ। उसके बाद से इंडिया ने ऐसा डंडा किया, बोला कि अब तुम्हारे वाले जब आते हैं ना तब हम दिखाते हैं कि तुम क्या करते हैं, तुम्हारे भी ऐसे ही कपड़े उतार कर चेक करेंगे हमें। उसके बाद फिर कभी नहीं हुआ ऐसा। और ये ऑन रिकॉर्ड है, ये डॉक्यूमेंटेड चीजें हैं ये। और अभी भी आपके यहाँ के जो नेता जाते हैं उनके कपड़े उतार कर तलाशी ली जाती है एयरपोर्ट पर, अमेरिका की बात कर रहा हूं। तो ये मत कहिए कि सब अच्छा है सब अच्छा है, दूसरों को झांसा मत दीजिए। बाकी रही इंडियंस की बात, तो ये जैसा कि मैंने बताया, सबा कमर का मैं नाम भूल गया था इनका, तो ये बहुत पुराना वीडियो था और उसमें आगे ये भी बता रही थी कि कैसे इंडियंस को जाने दिया गया और हमें रोक लिया गया। वैसे आपकी मीडिया पर पासपोर्ट को लेकर बड़ी चर्चा होती है, सुनिए जरा।
ਉਹ ਸਰ ਸਾਡੇ ਪਾਸਪੋਰਟ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ?
ग्रीन पासपोर्ट की इज्जत को रुलते हुए और जलील होते हुए मेरे ख्याल है कई दहाइयाँ हो गई हैं। ये दावा इमरान खान साहब ने किया है, लेकिन रियलिटीज़ कुछ और है। एयरपोर्ट्स में आपका ग्रीन पासपोर्ट देखते ही आपको कहते हैं उस लाइन में चले जाओ। Is that right?
Absolutely correct.
इससे ज्यादा जिल्लत किसी कौम की क्या हो सकती है?
सुन लिया आपने? तो झूठ किसको बोलना है, ये झूठी बात किसको बतानी है? गलती है उसको मानिए, उसको स्वीकार कीजिए और उसको ठीक करने की कोशिश कीजिए, वरना ऐसे ही झूठ मूठ का नहीं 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 सब ठीक है जी, सब ठीक है जी, हम किसी से कम नहीं, हम, अरे भाई तो ठीक है। तो रैंकिंग बताती है ना कि दुनिया का चौ, चौथा सबसे खराब पासपोर्ट पिछले कई सालों से आपका है। इस मामले में पाकिस्तानियों का मानना पड़ेगा बॉस, रिकॉर्ड कायम रखा है चौथा सबसे खराब पासपोर्ट होने का, और वो भी कई सालों से। टस समझ नहीं होते वहां से। करप्शन इंडेक्स में आप नीचे, हर चीज में आप पीछे, आतंकवादी कार्रवाई आप करते हैं, क्राइम आपके लोग करते हैं, और उसके बाद कहते हैं कि नहीं जी हम सबसे अच्छे हैं। बधाई हो पाकिस्तान, फिर तो इतना ही अच्छे हैं तो ग्रो करना चाहिए पाकिस्तान को। comment करके आप जरूर बताएं दोस्तों। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।